दिग्रस शहर में पालिका प्रशासन द्वारा मानसून पूर्व नागरिक समस्याओं का निपटारा देरी से शुरू होने से शहर के कई इलाके गटर नालियों के ओवरफ्लो से गंदगी के चपेट में आ गए हैं। इन इलाकों में से एक और शहर के बीचों बीच बसा बारबाई मोहल्ले में बीते कई सालों से नालियों के चौक होने और रास्तों पर गंदा पानी जम जाने से यहाँ के नागरिक त्रस्त हो चुके हैं। पालिका प्रशासन को ज्ञापन सौंपकर मानसून पूर्व नियोजन की मांग की थी, जिसके बाद पालिका के मुख्याधिकारी शेषराव टाले ने गंभीरता दिखाई और नालियों की साफ सफाई की गई। लेकिन बारिश के आगमन के साथ ही उक्त काम उनके मुंह में जीरा जैसा साबित हुआ। यहाँ के निवासियों का आरोप है कि स्थानीय नगर सेवक और जनप्रतिनिधि इस समस्या से पहले ही अवगत थे, बावजूद इसके इस समस्या का पूर्व समाधान ढूंढने की उन्होंने खास पहल नहीं की। नाली साफ सफाई जैसे कामों को यहाँ हाल फिलहाल में शुरुआत हुई है, लेकिन वो भी काफी नहीं है। स्थानीय निवासियों की माने तो यहाँ जब तक मेन चेम्बर और गटर लाइन का काम पूरा नहीं होता तब तक यह समस्या बरकरार रहेगी। देखना होगा कि आगामी दिनों में स्थानीय पालिका प्रशासन इस समस्या का हल निकालने में क्या प्रयास करता है। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।